CBI कस्टड़ी में जाने से पहले दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल ने गीता घर का बना खाना और बेल्ट की डिमान की थी जिसे कोर्ट त्वारा मान लिए गया है उन्होंने अदालत में कहा है कि उन्हीं जेल में चश्मा दवाई घर के बने खाने गीता और साथ में एक बेल्ट की बहुत जरूरत है उन्होंने कहा कि बेल्ट की उन्हें बहुत ज़ादा जरूरत है क्योंकि तीहार में बेल्ट ना होने की वज़ा से उन्हें अपने पैंट पकड़ कर चलनी पड़ती है जिसकी वज़ा से उसे बहुत शर्म आती है बतादे कि अर्विन केजरिवाल को शराब घोटाला मामले में 26 जून को 3 दिन CBI कस्टडी में भेजा गया था और अगली सुनवाई 29 जून को 7 बजे होगी इस दौरान अर्विन केजरिवाल की पतनी सुनिता केजरिवाल ने कुछ सोशल मेडिया पर ट्वीट कर प्रधान मंत्री पर निशाना साधा है उन्होंने को स्तेर पहले ट्वीट कर कहा कि अभी तक हमेशा यही प्राथना कर रही हूं कि इश्वर सबको सत्गुद्धी दे लेकिन अब प्राथना रहेगी कि ताना शाही का विनास हो इससे पहले सुनीता केजरिवाल ने दिल्ली मुख्यो मंत्री की गिरफतारी पर सवाल उठाये थे उन्होंने लिखा था 20 चून अर्विन केजरिवाल को बेल मिली तुरंत इडी ने स्टे लगवा दिया अगले दिन सीवियाई ने आरोपीत बना दिया और आज गिरफतार कर लिया पुरा तंत्र इस कोशिश में है कि बंदा जेल से बाहर ना आ जाए ये कानून नहीं है ये ताना शाही है इमर्जेंसी है गौरतलब है कि अब पहली बार नहीं है जब सुनिता केजरिवाल ने अपने ट्वीटों के माध्यम से सब पर ताना ना कसा हो वो हमेशा ही अपने ट्वीटों के कारण चर्चा में बनी रहती है सुनिता केजरिवाल ने कुछ समय पहले अपने पती की कुर्शे पर बैठ कर विपक्षियों को भला बुरा कहा था साथ ही उन्होंने यह भी कहा था कि अर्विंद केजरिवाल का सिर्फ उस शरीर जेल में है लेकिन आत्मा जनता के पास है उन्होंने लोगों से अर्विंद केजरिवाल की ओर से अपील की थी कि वह आँख बंद करके अर्विंद केजरिवाल पर फरोसा रखे